Hey guys, Rajneesh Kumar this side from Pepcoding and आज की वीडियो के अंदर हम जानेंगे एक प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं बेसिकली जिसका नाम है longest zigzag path in a binary tree. तो इस प्रॉब्लम को पहले समझते हैं क्या है ये प्रॉब्लम और फिर इसके सॉल्यूशन की तरफ चलेंगे, ठीक है। चलो देखो, आ, सबसे पहले तो आपको ना pepcoding के पोर्टल पे एक क्वेश्चन मिल जाएगा, longest zigzag path in a binary tree करके क्वेश्चन का नाम है। आपको एक पास रिटर्न फंक्शन मिला हुआ है और आपको बाइनरी ट्री मिला हुआ है जिसमें जिगजैग पाथ बताना है। Binary tree is defined as follow, choose any node in the binary tree and a direction left और राइट। आप कोई भी बाइनरी ट्री चूज कर सकते हैं एंड उसकी डायरेक्शन चूज कर लो, लेफ्ट जाना है राइट जाना है। If a current direction is left then move to the right child of the current node, otherwise move to the left child, change the direction from left to right and right to left. तो बेसिकली ये, ये बात ऐसी कुछ कहना चाहते हैं, आप ना अगर राइट हो, अगर आप राइट की तरफ जा रहे हो उसके बाद आप लेफ्ट जाओगे, फिर राइट जाओगे, फिर लेफ्ट, फिर राइट, फिर लेफ्ट, फिर राइट, फिर लेफ्ट, फिर राइट, फिर लेफ्ट एंड सो ऑन। अगर आपने स्टार्टिंग लेफ्ट से करी है तो आप राइट की ओर जाओगे, फिर लेफ्ट, फिर राइट, फिर लेफ्ट, फिर राइट, फिर लेफ्ट, फिर राइट एंड सो ऑन। ऐसा करते हुए सबसे बड़ी सीरीज आप कौन सी बना पाते हो बाइनरी ट्री के अंदर, वो सीरीज की लेंथ बतानी है आपको। जैसे कि अगर मान लो मैंने रूट से स्टार्ट किया तो मैं left right left right left right left right left right करते हुए ट्रैवल करूँगा। और अगर मैंने राइट की तरफ स्टार्ट किया तो मैं right left right left right left right left ऐसे करते हुए ट्रैवल करूँगा। और इसके अंदर सबसे बड़ी सीरीज क्या बनेगी मुझे ये बताना है। तो एग्जाम्पल के लिए मेरे पास एक बाइनरी ट्री पहले से ही गिवन है, तो उसके अंदर देखते हैं कैसी सी बात है ये। तो मैं अपने आप को थोड़ा सा हाइड कर लेता हूँ। चलो यहाँ पर आते हैं। देखो सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट पाथ क्या होगा, ये हम आए लेफ्ट, और दूसरा कलर यूज़ करते हैं ग्रीन, ये हम आए लेफ्ट राइट। अब मैं राइट की ओर नहीं जा सकता हूँ तो मुझे लेफ्ट की ओर जाना चाहिए। Right left right left and right, ये होगा सबसे बड़ा Longest Zig Zag Path अभी तक का, तो मेरे को ये मिल रहा है। अगर मैं रूट से इस तरफ जाऊँ तो राइट, अब मैं दोबारा राइट तो नहीं जा सकता हूँ तो लेफ्ट राइट लेफ्ट, अब मैं कहीं नहीं जा पा रहा हूँ। अगर मान लो ये ट्री नहीं होता, अगर ये वाला स्ट्रक्चर नहीं होता तो राइट लेफ्ट राइट, अब मैं कहीं नहीं जा पा रहा हूँ, मुझे यहाँ पे रुकना पड़ेगा। तो इस तरफ सबसे बड़ा Longest Zig Zag Path कितने लेंथ का आया, तीन लेंथ का। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि Longest Zig Zag Path आपको हमेशा रूट से ही मिले, खैर वो तो सॉल्यूशन की बात है। ये है क्वेश्चन जिसके अंदर आपको लेफ्ट राइट करते हुए सबसे बड़ा Longest Zig Zag Path बताना है। लेफ्ट से स्टार्ट किया तो राइट जाओगे, राइट से स्टार्ट किया तो लेफ्ट जाओगे। अब इसके सॉल्यूशन को भी देख लेते हैं, इसको सॉल्व कैसे करेंगे, ठीक है। तो एक बार आप जरा सोचो इसको सॉल्व कैसे करना है।
देखो इस क्वेश्चन के अंदर ना हम फेथ का इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि एक नोड है, ठीक, अगर ये Longest Zigzag Path के अंदर इंक्लूड होना चाहता है, अगर ये किसी भी जिगजैग पाथ के अंदर इंक्लूड होना चाहता है तो उसे क्या चाहिए? ये अपने लेफ्ट और राइट सब ट्री से क्या मांगेगा? ये अपने लेफ्ट सब ट्री से और राइट सब ट्री से क्या मांगेगा? अब ये नोड अगर Longest Zigzag Path के अंदर इंक्लूड होना चाहता है, बेसिकली Longest Zigzag Path नीचे से बनते हुए आ रहा था, ठीक, अब इस नोड पे आके रुक गया मैं, अब इस नोड पे आके रुका। अब ये वाला नोड अगर अपने आप को इंक्लूड करना चाहता है और अपने लेफ्ट सब ट्री के थ्रू इंक्लूड करवाना चाहता है, तो ये Longest Zigzag Path बनाने के लिए, क्योंकि ये लेफ्ट है तो ये इससे कुछ ऐसे वाला स्लोप मांगेगा। मैं ना यहाँ पे दो टाइप के स्लोप डिसाइड कर रहा हूँ, यानी कि Longest Zigzag Path की जो स्टार्टिंग होगी ना, जैसे कि ये जो Longest Zigzag Path की स्टार्टिंग है, या जिगजैग पाथ कहना ज़्यादा सही रहेगा अभी के लिए, ये जो जिगजैग पाथ की स्टार्टिंग है इसके दो टाइप के स्लोप हो सकते हैं, या तो ऐसा या फिर ऐसा। कुछ इस टाइप का स्लोप होगा कि आप पहले कहाँ गए लेफ्ट की ओर, और एक में आप पहले जा रहे हो राइट की ओर। दो टाइप के स्लोप हो सकते हैं। तो मैं इन दोनों टाइप के स्लोप को ना कुछ नाम दे देता हूँ। मैं इस टाइप के स्लोप को बोलता हूँ फॉरवर्ड स्लोप, और इस टाइप के स्लोप को कह देता हूँ बैकवर्ड स्लोप। ये दो टाइप के स्लोप्स हैं मेरे पास, एक है फॉरवर्ड और एक है बैकवर्ड। अब मेरे पास फॉरवर्ड स्लोप भी है और मेरे पास बैकवर्ड स्लोप भी है। तो मैं ना लेफ्ट वाले सब ट्री से दोनों टाइप के स्लोप मंगवाता हूँ। मैं उसको बोलता हूँ यार मुझे लेफ्ट फॉरवर्ड स्लोप भी दे दे, जो तेरे पास फॉरवर्ड स्लोप से बनने वाला फॉरवर्ड स्लोप को एज अ स्टार्टिंग रखते हुए सबसे बड़ा जिगजैग पाथ तू क्या बना सकता है, मुझे रिटर्न कर दे। और साथ ही साथ बैकवर्ड स्लोप को एज अ स्टार्टिंग रखते हुए तो सबसे बड़ा पाथ क्या बना सकता है, मुझे वो भी रिटर्न कर दे। ऐसा क्यों कर रहा हूं मैं, क्योंकि मुझे राइट के अंदर भी तो जरूरत पड़ेगी उसकी। ये देखो जरा, अब इसके पास, इस नोड के पास अपने दो चाइल्ड हो सकते हैं। अब ये जो नोड रिटर्न करेगा ये उसके लिए फॉरवर्ड स्लोप है और ये उसके लिए बैकवर्ड स्लोप है। अब लेफ्ट वाला पर्सन ना इसके बैकवर्ड स्लोप का इस्तेमाल करेगा। लेफ्ट वाला पर्सन जो है, इसमें जो लेफ्ट है वो इसके बैकवर्ड स्लोप का इस्तेमाल करेगा। पर एट द सेम टाइम अगर ये चाइल्ड लेफ्ट में ना होकर राइट में लग रहा होता तो, क्योंकि मुझे नहीं पता ना ये इसका जो पेरेंट है वो, वो लेफ्ट में बिलोंग करेगा राइट में बिलोंग करेगा। ये जो इसका पेरेंट है ये उस पेरेंट का लेफ्ट चाइल्ड या राइट चाइल्ड मैं थोड़ी ना जानता हूँ अभी। तो अगर मान लो इसका पेरेंट यहाँ होता तो, अगर इसका पेरेंट यहाँ होता तो ये अपना Longest Zigzag Path बनाने के लिए पेरेंट अपने आप को as a Longest Zigzag Path के अंदर इंक्लूड करवाने के लिए इसके फॉरवर्ड स्लैश का यूज करता। तो डिपेंड करता है कि ये जो चाइल्ड है ये पेरेंट के किस डायरेक्शन में इंक्लूड है। अगर ये चाइल्ड अपने पेरेंट के लेफ्ट डायरेक्शन में इंक्लूड है तो ये उसके बैकवर्ड स्लोप का यूज करेगा, और अगर ये जो पेरेंट है अगर अगर ये पेरेंट पेरेंट का राइट चाइल्ड है तो ये उसके फॉरवर्ड स्लैश का यूज़ करेगा Longest Zig Zag Path बनाने के लिए। तो मुझे दो टाइप के स्लोप रिटर्न करवाने पड़ेंगे। मैं हर एक नोड से मतलब अपने लेफ्ट और राइट चाइल्ड से फेथ रखूंगा कि यार सुनो, मुझे ना अपने से बनने वाला, अपने आप को स्टार्टिंग पॉइंट रखते हुए, मैं अपने लेफ्ट चाइल्ड को बोलता हूँ कि अपने आप को ना स्टार्टिंग नोड मान दूँ, अपने आप को Longest Zig Zag Path का स्टार्टिंग नोड मान ले और मुझे फॉरवर्ड स्लैश से बनने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट पाथ निकाल के दे दे। साथ ही साथ फॉरवर्ड स्लैश से बनने वाला सबसे बड़ा Longest Zig Zag Path निकाल के दे दे। जैसे कि फॉरवर्ड स्लैश से बनने वाला सबसे बड़ा Longest Zig Zag Path इसके पास सिर्फ एक लेंथ का है, पर बैकवर्ड स्लैश से बनने वाला सबसे बड़ा Longest Zig Zag Path इसके पास कितने लेंथ का है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात लेंथ का है। तो ये मुझे दो टाइप के आंसर रिटर्न करेगा, वन लेंथ और सेवन लेंथ। साथ ही साथ मैं इसको ही बोलूँगा कि यार मुझे ना अपने आप को एज अ स्टार्टिंग, मतलब Longest Zig Zag Path का स्टार्टिंग पॉइंट रखते हुए, स्टार्टिंग पॉइंट रखते हुए मुझे दो टाइप के पाथ रिटर्न कर, एक तो फॉरवर्ड स्लैश से बनने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट पाथ और बैकवर्ड स्लैश से बनने वाला सबसे बड़ा Longest Zig Zag Path. तो फॉरवर्ड स्लैश के साथ सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट पाथ क्या बनता है यहाँ पर? दो लेंथ का बनता है, और बैकवर्ड स्लैश से एक लेंथ का बनता है। तो मुझे यहाँ पर पूरे आंसर मिल गए। अब ये ऐसा रूट नोड क्या सोचेगा, ये एज अ रूट नोड सोचेगा कि अगर मैं इनके साथ अपने आप को एज अ आंसर इंक्लूड करना चाहता हूं तो मुझे क्या देखना होगा, मैं अपने लेफ्ट चाइल्ड से क्या मांगूंगा, उसका, उसका बैकवर्ड स्लैश से बनने वाला सबसे बड़ा Longest Zig Zag Path, यानी कि इसके बैकवर्ड स्लैश से बनने वाला सबसे बड़ा Longest Zig Zag Path मांगूंगा। तो यानी कि मेरे लिए आंसर क्या बनेगा, सेवन प्लस वन, या फिर मैं इसके राइट चाइल्ड से क्या मांगूंगा, क्या पता मेरा Longest Zig Zag Path यहाँ एग्जिस्ट करता हो और मैं, मुझे क्या पता कि Longest Zig Zag Path मेरे राइट में भी तो एग्जिस्ट कर सकता है, ऐसा भी तो हो सकता है Longest Zig Zag Path. तो उस टाइम पर मैं राइट चाइल्ड को बोलूंगा कि यार तू मुझे अपने फॉरवर्ड स्लैश से बनने वाला सबसे बड़ा Longest Zig Zag Path return कर दे, उसके साथ मैं प्लस वन करके सबसे बड़ा पाथ अपना बना लेता हूँ। ठीक है, अब इन दोनों में से कोई एक ही मैक्सिमम हो सकता है, ये वाली बात तो सही है, पर इसके अंदर एक ट्विस्ट है। इसके अंदर ट्विस्ट ये है, अगर मान लो आगे जाकर कुछ पाथ ऐसा बन गया तो जरूरी है क्या रूट को इंक्लूड करना है? ये सोचो जरा, सबसे बड़ा Longest Zig Zag Path यहाँ बनता है, यहाँ से लेकर यहाँ एग्जिस्ट करता है, या फिर सबसे बड़ा Longest Zig Zag Path यहाँ पर एग्जिस्ट करता है। अब मतलब मेरा सबसे बड़ा Longest Zig Zag Path ऐसा हो सकता है कि रूट को इंक्लूड करके बन जाए, और ऐसा भी हो सकता है कि वो मेरे लेफ्ट सब ट्री के अंदर एग्जिस्ट करे, और ऐसा भी हो सकता है कि वो मेरे राइट सब ट्री के अंदर एग्जिस्ट करे। तो फिर Longest Zig Zag Path कहाँ मिलेगा? मैं ऐसा बोलूँगा, अब मैं दो टाइप के फेथ रखूंगा, मैं तीन टाइप की चीज़ें रिटर्न कराने वाला हूँ।
रिटर्न में तीन टाइप की चीज़ें हैं। मैं लेफ्ट चाइल्ड को बोलता हूँ, यार मुझे ये बता तेरे पास सबसे बड़ा जिगजैग पाथ कौन सा है, मुझे उसकी वैल्यू दे दे। फिर मैं बोलूँगा साथ ही साथ मुझे अपने फॉरवर्ड स्लैश से बनने वाला, तेरे को इंक्लूड करते हुए, तेरे को एज अ स्टार्टिंग नोड मानते हुए, तेरे को एज अ स्टार्टिंग नोड मानते हुए सबसे बड़ा फॉरवर्ड स्लैश से बनने वाला जिगजैग पाथ रिटर्न कर दे, और तेरे को एज अ स्टार्टिंग नोड मानते हुए बैकवर्ड स्लैश से बनने वाला सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट पाथ रिटर्न कर दे। ज़रूरी नहीं है कि वो लॉन्गेस्ट जिगजैग पाथ हो, मैंने बस इसको ये बोला है कि अपने आप को एज अ स्टार्टिंग नोड, जैसे कि सांप होता है ना, सांप का जहां पर फेस होता है यानी मुंह होता है, मैं कह रहा हूँ इस चीज़ को पिक करके, मतलब अपने आप को एज अ फेस यानी अपने आप को एज अ स्टार्टिंग पॉइंट मानते हुए, अपने आप को एज अ स्टार्टिंग पॉइंट मानते हुए फॉरवर्ड स्लैश के साथ मुझे सबसे बड़ा जिगजैग पाथ दे दे, अपने आप को स्टार्टिंग मानते हुए एज अ बैकवर्ड स्लैश के साथ मुझे सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट जिगजैग पाथ दे दे। साथ ही साथ मुझे एक चीज और रिटर्न कर जिसके अंदर तू ये बताएगा कि तेरे लेफ्ट सब ट्री के अंदर सबसे बड़ा जिगजैग पाथ कौन सा है। और मैं राइट के साथ भी यही फेथ रखूंगा कि मुझे फॉरवर्ड स्लैश अपने आप को स्टार्टिंग मानते हुए एज अ फॉरवर्ड स्लैश सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट पाथ दे दो, अपने आप को स्टार्टिंग मानते हुए एज अ बैकवर्ड स्लैश सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट पाथ दे दो, और अपने अपने राइट सब ट्री में जो सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट जिगजैग पाथ बनता है वो भी रिटर्न कर दो। तो तीन वैल्यू रिटर्न करवाने वाला हूं मैं यहाँ पर। तो एक बार मैं इसको हल्का सा कोड करते हैं, इसको हल्का सा कोड करते हैं और फिर दोबारा इसको एक छोटे से टेस्ट केस पर ड्राई रन करके भी देख लेंगे, ठीक है। तो देखो कोड के अंदर तीन टाइप के फेथ, ये क्वेश्चन पूरा फेथ का ही है, अगर आपको इसका फेथ समझ में आ रहा है तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। चलो देखते हैं इसको एक बार। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बना रहा हूँ एक class, static class of course, and ये जो स्टैटिक क्लास यहाँ पे हम बना रहे हैं इसको नाम दे देता हूँ मैं पेयर। इसके अंदर तीन टाइप की चीज़ें रखनी थी हमें। Number one forward slash, forward slope कहते हैं, forward slope, backward slope, forward slope, slope कह रहा हूँ, स्लैश नहीं कह रहा, फॉरवर्ड स्लोप कह लेते हैं इसे, एंड बैकवर्ड स्लोप और मैक्स लेंथ। ये तीन चीज़ें मैंने इसके अंदर स्टोर करा ली। अब यहाँ से लगाते हैं कॉल। तो एक फंक्शन और कॉल करा जिसका रिटर्न टाइप क्या बनेगा, पेयर, यानी पेयर के अंदर तीन चीज़ें रिटर्न होगी। एक तो लॉन्गेस्ट जिगजैग पाथ रिटर्न होने वाला है, और उसके बाद फॉरवर्ड स्लोप रिटर्न होने वाला है कि अपने आप को एज अ स्टार्टिंग पॉइंट मानते हुए, और अपने आप को एज अ स्टार्टिंग पॉइंट मानते हुए बैकवर्ड स्लैश से बनने वाला लॉन्गेस्ट जिगजैग पाथ।
ठीक है, तो सबसे पहले पहले तो बेस केस ही संभाल लेते हैं। अच्छा, बाय डिफॉल्ट इनकी वैल्यू माइनस वन रख रहा हूँ। क्यों रख रहा हूँ? क्योंकि नंबर ऑफ एज के टर्म में हम निकाल रहे हैं। जब नंबर ऑफ एज के टर्म में चीज़ों को निकाला जाता है एज के टर्म में, तो उसकी डिफॉल्ट वैल्यू माइनस वन रखी जाती है। अगर नंबर ऑफ नोड्स के टर्म्स में निकालते तो उसकी डिफॉल्ट वैल्यू जीरो रखते हैं। अब यहाँ पर आए, अगर मान लो मेरा रूट हो जाता है नल, नल होने का क्या मतलब है? सिंपली पेयर रिटर्न कर दो, ठीक है। अब मैं फेथ रखता हूँ अपने लेफ्ट चाइल्ड को, यार ऐसा कर मुझे ना तीन चीज़ें रिटर्न कर, तो पेयर लेफ्ट, इससे तीन चीज़ें मांगी मैंने। वो तीन चीज़ें कौन कौन सी थी? वो तीन चीज़ें थी मेरे पास, एक तो अपने आप को एज अ स्टार्टिंग पॉइंट मानते हुए फॉरवर्ड स्लोप के साथ सबसे बड़ा जिगजैग पाथ, और अपने आप को स्टार्टिंग पॉइंट मानते हुए बैकवर्ड स्लोप के साथ सबसे बड़ा जिगजैग पाथ, और अपने लेफ्ट सब ट्री में मिलने वाला सबसे बड़ा मैक्स लेंथ यानी मैक्स लेंथ का जिगजैग पाथ, ठीक है। तो रूट डॉट लेफ्ट, इसी के साथ मैं इसके राइट के तरफ भी चलता हूँ और राइट के लिए भी आंसर निकाल लेता हूँ। निकाल लिया। अब pair my answer equal to new pair, ठीक है। अब ना अपना सबसे बड़ा जिगजैग पाथ निकालते हैं पहले। मेरे आंसर का सबसे बड़ा जिगजैग पाथ क्या हो सकता है, यानी कि मुझे अपना मैक्स लेंथ निकालना है जिसके अंदर मैं कह रहा हूं कि मैं खुद को इंक्लूड करना चाहता हूं। जरूरी नहीं है कि मेरे को इंक्लूड करने से मैक्स लेंथ बन ही जाए, जरूरी नहीं है ये, पर मैं खुद को इंक्लूड करना चाहता हूँ। तो फिर मैं कैसे बोलूँगा ये लाइन? मैं ऐसे बोलूँगा मैं खुद को इंक्लूड करना चाहता हूँ तो मैं अपने लेफ्ट चाइल्ड को बोलता हूँ। अब मैं अपने आप को इंक्लूड करना चाहता हूँ तो अपने लेफ्ट चाइल्ड से कैसी चीज़ मांगूंगा? उसको बोलूँगा तेरे पास दो टाइप के स्लोप हैं, फॉरवर्ड बैकवर्ड, और तेरे पास भी दो टाइप के स्लोप हैं, एक है फॉरवर्ड एक है बैकवर्ड, फॉरवर्ड और बैकवर्ड। तो मैं खुद को इंक्लूड करना चाहता हूँ तो लेफ्ट चाइल्ड मुझे अपने backward slab, backward slope, backward slope से बनने वाला, बैकवर्ड स्लोप से बनने वाला सबसे बड़ा जिगजैग पाथ रिटर्न कर दे, उसके अंदर प्लस वन कर दूंगा तो एक लेंथ ज़्यादा का जिगजैग पाथ बन जाएगा, क्योंकि आप बैकवर्ड पे ख़त्म हो रहे थे और मैं फॉरवर्ड हूँ तो जिगजैग पाथ बन तो गया, आप राइट पे ख़त्म हो रहे थे और मैं लेफ्ट हूँ, तो लेफ्ट राइट करते हुए सबसे बड़ा जिगजैग पाथ बन जाएगा। तो बेसिकली मैं यहाँ पे ऐसा बोलूँगा अपने लेफ्ट को, लेफ्ट तेरे पास जो बैकवर्ड स्लोप है ना, बैकवर्ड स्लोप, या तो ये आंसर हो सकता है प्लस वन करेंगे, पर पहले मैं मैथ डॉट मैक्स इसका निकाल लेता हूँ। लेफ्ट का बैकवर्ड स्लोप मैक्सिमम हो सकता है, क्योंकि मुझे ये देखना है ना कि मैं सबसे बड़ा जिगजैग पाथ किसके साथ बना रहा हूँ, अपने लेफ्ट चाइल्ड के साथ या राइट चाइल्ड के साथ। जरूरी थोड़ी ना लेफ्ट चाइल्ड के साथ ही बने, जैसे कि यहाँ पर मैं सबसे बड़ा जिगजैग पाथ अपने लेफ्ट चाइल्ड के साथ बना रहा हूँ, पर ऐसा कंपलसरी नहीं है। अगर मेरे यहाँ पर और भी स्लोप होते तो सबसे बड़ा जिगजैग पाथ राइट में बन जाता, इसीलिए ज़रूरी नहीं है। तो लेफ्ट में भी मिल सकता है, राइट में भी मिल सकता है। तो मैं किसके साथ जाना पसंद करूंगा? मैं अपना, मैं अपने आप को जिगजैग पाथ का स्टार्टिंग किस, किसके साथ बनाना पसंद करूंगा जो सबसे लॉन्गेस्ट हो। तो क्योंकि अब मैं स्टार्टिंग नोड बनने वाला हूँ जिगजैग पाथ के लिए, तो जिगजैग पाथ का स्टार्टिंग नोड क्या मैं लेफ्ट चाइल्ड के साथ मिलकर बनाऊं या अपने आप को स्टार्टिंग नोड में राइट चाइल्ड के साथ मिलकर बनाऊं? तो ये देखने के लिए मुझे इन दोनों का मैक्स देखना होगा। तो लेफ्ट का बैकवर्ड स्लोप और राइट के लिए फॉरवर्ड स्लोप, तो राइट के लिए forward slope, right dot forward slope और प्लस वन। पर क्या ये सच में मैक्स लेंथ होगा हर बार? सोचें जरा, ऐसा जरूरी है क्या रूट को इंक्लूड करने से मेरा मैक्स लेंथ का जिगजैग पाथ बन जाए? नहीं, लेफ्ट में भी तो हो सकता है। ऐसा भी तो हो सकता है कि लेफ्ट सब ट्री के अंदर ही सबसे बड़ा जिगजैग पाथ मिल जाए और राइट सब ट्री में मिल जाए सबसे बड़ा जिगजैग पाथ। तो कुछ कह नहीं सकता मैं यहां पर मिलेगा। इट मीन्स मुझे एक मैथ डॉट मैक्स और लगाना पड़ेगा, एक मैथ डॉट मैक्स और लगाना पड़ेगा, जिसके अंदर आप यहां पर ये बोलोगे कि भाई मैक्स लेंथ ना पहले चेक करो कि लेफ्ट और राइट में दोनों में से मैक्स कौन सा है। तो math dot max of left का मैक्स लेंथ या फिर राइट का मैक्स लेंथ। अब देखो लेफ्ट सब ट्री में मिलने वाला जिगजैग पाथ सबसे बड़ा पाथ था, या फिर राइट सब ट्री में मिलने वाला जिगजैग पाथ सबसे बड़ा पाथ था, या फिर, या फिर मुझे इंक्लूड एज अ रूट मुझे इंक्लूड कर कर सबसे बड़ा जिगजैग पाथ बन रहा है। तो मुझे इन तीनों केस को देखना पड़ेगा। क्या पता लेफ्ट सब ट्री में सबसे बड़ा जिगजैग पाथ मिले, क्या पता राइट सब ट्री में मिले, और क्या पता मुझे एज अ रूट इंक्लूड करने से सबसे बड़ा जिगजैग पाथ मिल जाए। तो मैं यहाँ पर आया, अब मेरा माई आंसर तो क्रिएट हो चुका, मुझे पता है कि पूरे ट्री का सबसे बड़ा जिगजैग पाथ जहां पर भी होगा मुझे मिल चुका है, whether it is on left whether it is on right, या फिर मुझे इंक्लूड करके बनता हो। अब क्वेश्चन उठता है कि मुझे आगे वैल्यू क्या रिटर्न करनी है। अब जो मेरा पेरेंट होगा, अब जैसे कि इसका भी तो कोई पेरेंट हो सकता है ना, इसके भी तो कोई पेरेंट हो सकता है। मान लो इसका पेरेंट लेफ्ट या राइट में कहीं पर एग्जिस्ट करता हो, अगर इसका पेरेंट लेफ्ट में एग्जिस्ट करता है तो इससे क्या उम्मीद करेगा? इससे उम्मीद करेगा कि यार तू अपने आप को एज अ स्टार्टिंग नोड मानते हुए मुझे सबसे बड़ा फॉरवर्ड, अपने आप को एज अ स्टार्टिंग नोड मानते हुए फॉरवर्ड स्लोप के साथ जिगजैग पाथ रिटर्न कर दे, अपने आप को एज अ स्टार्टिंग पॉइंट मानते हुए बैकवर्ड स्लोप के साथ जिगजैग पाथ रिटर्न कर दे। अगर तू मेरा राइट चाइल्ड है, अगर, अगर तू मेरा, अगर तू मेरा राइट चाइल्ड है तो मैं तेरे फॉरवर्ड स्लैश का यूज करूंगा, और अगर तू मेरा लेफ्ट चाइल्ड है तो मैं तेरे बैकवर्ड स्लैश का यूज करूंगा। तो मुझे ये नहीं पता कि मैं अपने पेरेंट का कौन सा चाइल्ड हूँ, लेफ्ट या राइट। तो मैं यहाँ से दो वैल्यू रिटर्न करता हूँ, फॉरवर्ड और बैकवर्ड स्लोप के साथ।
My answer dot forward slope के साथ आंसर क्या बनेगा? अब देखो, मैं अपने आप को एज अ फॉरवर्ड स्लोप के साथ रिटर्न करवाना चाहता हूँ, तो मैं अपने आप को एज अ फॉरवर्ड स्लोप के साथ रिटर्न कराने के लिए लेफ्ट के बैकवर्ड स्लोप का इस्तेमाल करूँगा। Left dot backward slope plus one. और अगर मैं अपने आप को as a backward slope return करवाना चाहता हूँ, मैं बैकवर्ड स्लोप से बनने वाला सबसे बड़ा जिगजैग पाथ देखना चाहता हूँ, तो बैकवर्ड स्लोप मुझे कहाँ से मिलेगा? मुझे बैकवर्ड स्लोप मिलेगा, क्योंकि ये है मेरे लिए बैकवर्ड स्लोप, ये है मेरे लिए फॉरवर्ड स्लोप, तो बैकवर्ड स्लोप मिलेगा मुझे राइट के फॉरवर्ड से, तो ये मुझे मिलेगा राइट के फॉरवर्ड से। और फाइनली मैं यहाँ से अपना माई आंसर रिटर्न कर देता हूँ। अब देखो, जब आप यहाँ पे कॉल लगाओगे तो आपको करना क्या है, pair answer equal to longest zigzag path underscore root और आंसर डॉट मैक्स लेंथ। ये हो चुका है कोड हमारा। तो हमने पता है यहाँ पर जो मेन गेम करा है ना क्वेश्चन के अंदर, वो मेन गेम यहाँ पर किसका है, ये जो तीन चीज़ें हमने यहाँ पे करी है, ये पूरा मेन गेम है आपका फेथ का। आपको बस फेथ बनाना है कि आपको चीज़ किस तरीके से रिटर्न चाहिए। अगर वो चीज़ आपको सही तरीके से रिटर्न मिल गई तो आपको आंसर बिल्कुल सही मिलेगा। एक बार कोड को रन करके देख लेते हैं, अगर कोई सिंटैक्टिकल एरर होगा तो उसको सही कर देंगे। ठीक है, सिंटैक्स एरर तो नहीं है, और आई होप पास, ठीक है, पास भी हो गया। ठीक है, कोड हमारा पास हो रहा है। अभी इसी कोड को ना मैं करने का आपको एक और तरीका बताऊंगा। इसमें तो बहुत कुछ लिख दिया ना हमने, वैसे ये बहुत ज़्यादा रीडेबल कोड है। ये वाली बात मैंने अपने हाउस रोवर वाली क्लास में भी बताई थी, जिसमें हाउस रोवर वीडियो वाले में मैंने डिस्कस की थी कि ये कोड रीडेबल है, इसलिए इसे हमें करना चाहिए, इस वाले क्वेश्चन को हमें इसी तरीके से सॉल्व करना चाहिए। पर मैं इसका एक तरीका और बताऊंगा जिसके अंदर सिंटैक्स थोड़ा कम होगा, रीडेबल भी कम होगा, पर वो फिर वो कोड अच्छा नहीं माना जाता है, पर टेस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से वो कोड बहुत सही है। अगर आप टेस्ट दे रहे हो कहीं पर, मान लो किसी कंपनी का टेस्ट दे रहे हो, अब ऑनलाइन टेस्ट के अंदर रीडेबल कोड लिखकर क्या करोगे, वहाँ पे तो आप कोड इस तरीके से करोगे ना, जितना जल्दी हो सके मैं इस कोड को रन कर सकूँ, जितना जल्दी टाइप, जितनी जल्दी, जितना जल्दी हो सके टाइप कर सकूँ, देन रन कर सकूँ और मूव कर दूँ नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। तो वहाँ पे हमारा टारगेट होता है टाइम। यहाँ पर हमारा टारगेट क्या होगा, जब मैं इंटरव्यू के अंदर बैठा हूँ तो मेरा टारगेट होगा कि मैं जितना अच्छा कोड सामने वाले को एक्सप्लेन कर सकूं। अब हम इसका दूसरा कोड भी करके देख लेते हैं जिसके अंदर हमें सिंटैक्स थोड़ा कम लिखना पड़ेगा। उसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक स्टैटिक वेरिएबल बना रहा हूँ, static int max length equal to zero और पब्लिक स्टैटिक इंट। अब मैं दो साइज का एरे रिटर्न करा रहा हूँ। अब इस दो साइज के एरे में क्या स्टोर्ड है देखते हैं। सबसे पहले लॉन्गेस्ट जिगजैग पाथ, ये सॉल्यूशन है मेरा जीरो टू। इसके अंदर आपके पास आया ट्री नोड रूट।
अब इधर देखते हैं, यहाँ पर ये पाथ में क्या वैल्यू रिटर्न कर रहा हूँ। ये पाथ में दो टाइप की वैल्यू होगी, एक होगा हमारा फॉरवर्ड स्लोप और एक होगा मेरे पास बैकवर्ड स्लोप। तो इंडेक्स जीरो पे रखा होगा फॉरवर्ड स्लोप और इंडेक्स वन पे रखा होगा बैकवर्ड स्लोप। इधर आते हैं, सबसे पहले अगर मेरा रूट नल हो गया तो रिटर्न कर दो new int minus one minus one. तो ये हो गया हमारे लिए फॉरवर्ड स्लोप की value minus one, backward slope की वैल्यू माइनस वन। यहाँ पर आते हैं, सबसे पहले लेफ्ट का आंसर बनाएंगे Longest Zigzag Path, और यहाँ पर हम करेंगे रूट डॉट लेफ्ट, फिर longest zigzag path root dot right, और ये हो गया मेरे लिए राइट चाइल्ड। अब देखो लेफ्ट से भी आंसर आ चुका है, राइट से भी आंसर आ चुका है। अब मैं अपना मैक्स लेंथ निकालना चाहता हूँ, तो जब मैं यहाँ पे स्टैटिक बना के किसी चीज़ को सॉल्व करता हूँ ना, तो स्टैटिक में ना एक खास चीज़ हो रही होती है। स्टैटिक में क्या हो रहा होता है, लेफ्ट का सबसे बड़ा longest zigzag path, left sub tree में मिलने वाला सबसे बड़ा Longest Zigzag Path वो स्टैटिक पहले स्टोर कर लेता है, और राइट में मिलने वाला सबसे बड़ा Longest Zigzag Path वो भी स्टैटिक अपने आप अपने पास स्टोर कर लेता है। तो इन दोनों का मैक्सिमम उसके पास पहले से ही पड़ा होता है। तो मुझे हर स्टेट के ऊपर क्या करना होता है, बस मुझे चेक करना होता है क्या मेरे को इंक्लूड करने से Longest Zigzag Path अपडेट हुआ क्या। हर बार मुझे बस ये चेक करना है। तो यहाँ पर आके मैं क्या चेक करूँगा, सबसे पहले अपने मैक्स लेंथ को math dot max of max length comma left of. <clears throat> अब देखो लेफ्ट के साथ हम क्या देखेंगे, अब as a left sub tree मैं यहाँ पर चेक करूंगा, as a left sub tree इसे दो टाइप के स्लोप मिलेंगे, एक फॉरवर्ड बैकवर्ड, फॉरवर्ड बैकवर्ड। तो ये लेफ्ट वाला इसके बैकवर्ड का इस्तेमाल करेगा, यानी इंडेक्स टू का इस्तेमाल करेगा। तो लेफ्ट ऑफ वन इंडेक्स, मतलब दूसरे एलिमेंट का इस्तेमाल कर रहा है तो इंडेक्स वन पे मिलेगा वो, प्लस वन मैक्सिमम है, यानी कि मैं यहाँ पे एक मैथ डॉट मैक्स और लगा लेता हूँ, math dot max of left या फिर right of zero plus one. अब ये देखो ये कर क्या रहा है। अब अगर मैं अपने आप को ऐसे इंक्लूड करना चाहता हूँ, मैं, मैं ये देखना चाहता हूँ क्या मेरे को इंक्लूड करने से Longest Zigzag Path मेरा अपडेट होता है क्या, तो कैसे करेंगे इसके लिए मैं यहाँ पर ऐसा कुछ चेक करूँगा, कि ये मेरे पास दो स्लोप है, ये है मेरे पास forward backward forward backward A R of zero A R of one पे पड़ा हुआ है ये। ये ए आर ऑफ़ ज़ीरो पे रखा हुआ है, ये ए आर ऑफ़ वन मतलब एरे नाम दिया उसको मैंने, और ये ज़ीरो वन ज़ीरो वन पे मेरा आंसर रखा हो सकता है। तो इधर आए तो इसको ए आर नहीं कहते, इसको लेफ़्ट कह लेते हैं। ये लेफ़्ट ऑफ़ ज़ीरो ये लेफ़्ट ऑफ़ वन इसको कहते हैं राइट ऑफ़ ज़ीरो इसको बोलेंगे राइट ऑफ़ वन अब इस वाले नोड पर आए, अब ये क्या करेगा, ये लेफ़्ट ऑफ़ वन के साथ प्लस वन करके देखेगा, क्या मुझे इस, क्या इस नोड को एज अ स्टार्टिंग पॉइंट मानते हुए बैकवर्ड स्लोप के साथ बैकवर्ड स्लोप के साथ ही मैं इंक्लूड हो सकता हूँ क्योंकि मेरा लेफ़्ट चाइल्ड है तो लेफ़्ट चाइल्ड तो भाई बैकवर्ड स्लोप के साथ ही इंक्लूड होगा। तो बैकवर्ड स्लोप के साथ क्या मैं मैक्स लेंथ को अपडेट कर पा रहा हूँ? और क्या मैं फॉरवर्ड स्लोप के साथ, क्योंकि ये मेरा राइट चाइल्ड है तो क्या मैं फॉरवर्ड स्लोप के साथ मैक्स लेंथ को अपडेट कर पा रहा हूँ? तो इन दोनों में से जो भी मैक्स होगा उसमें प्लस वन करके देखो क्या मैक्स लेंथ अपडेट हुआ। अगर नहीं हुआ तो फिर यहाँ से वैल्यू का रिटर्न कर दो, यहाँ से रिटर्न कर दो एक न्यू इंट, और उस न्यू इंट के अंदर दो टाइप की वैल्यू डालो आप। अब मुझे फॉरवर्ड डालना है, तो भाई मैं फॉरवर्ड डालने के लिए क्या करूँगा, मैं फॉरवर्ड डालने के लिए, क्योंकि ये है मेरा फॉरवर्ड और ये है मेरा बैकवर्ड, फॉरवर्ड डालने के लिए बैकवर्ड का, फॉरवर्ड डालने के लिए बैकवर्ड यानी कि लेफ्ट का वन इंडेक्स देखना पड़ेगा, लेफ्ट ऑफ वन प्लस वन और right of zero plus one. Right of zero plus one क्यों? क्योंकि अगर मैं बैकवर्ड देखना चाहता हूँ तो मुझे राइट वाले का फॉरवर्ड देखना पड़ेगा, तो ये बन जाएगा बैकवर्ड। तो ये हो गया फॉरवर्ड स्लोप के साथ Longest Zigzag Path और ये हो गया बैकवर्ड स्लोप के साथ Longest zigzag path. एंड इस वैल्यू को कर दिया यहाँ से रिटर्न। अब जब मेरे को आंसर मिलेगा तो आंसर मुझे किस वे में मिलने वाला है, Longest Zigzag Path दिस, और यहाँ पर इस इंट का मुझे कोई काम नहीं है, मेरा मेन आंसर तो मैक्स लेंथ के अंदर मिलेगा मेरे को। इस मैक्स लेंथ के साथ इसे करा अपडेट। अब देखो इसका सिंटैक्स और उसका सिंटैक्स, ये सिंटैक्स बहुत छोटा है, लिखने में बहुत जल्दी लिख दिया इसको मैंने, पर इसका नुकसान क्या है, ये रीडेबल कोड नहीं है। रीडेबल कोड तो यही माना जाएगा। तो ये है हमारा प्राइम कोड और ये हमारा सेकेंडरी कोड। तो ये कोड कब करना है ये मैंने आपको बता दिया, जब भी आप टेस्ट दे रहे हो जहाँ पे आपका कोड को कोई रिव्यू नहीं कर रहा है तो वहाँ पर आप इस टाइप का कोड करो, क्योंकि कोई रिव्यू करने वाला नहीं है। तो वहाँ पर मेरा एम क्या होगा, जितनी जल्दी हो सके मैं कोड को सबमिट कर दूँ। पर सेकंड वाले जो हमारा फर्स्ट मेथड था वो कब होगा, जब आप इंटरव्यू में बैठे हो, सामने वाले को आपको दिखाना है, कोड एक्सप्लेन करना है, तो वहाँ पे आप क्लास बनाओ, क्लास बनाना अच्छा रहता है, क्लास बनाना काफ़ी अच्छा रहेगा, कोड मॉडुलर भी बनेगा आपका, साथ ही साथ कोड के अंदर मैंने फंक्शंस बना रखे हैं और फिर मेरा कोड रीडेबल भी ज़्यादा हो गया।
आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला है तो इस वीडियो को पक्का लाइक कर देना। कोई डाउट है, कुछ भी है तो कमेंट बॉक्स में हमें बताओ। एंड जितना हो सके आप शेयर करो अपने दोस्तों को, बताओ उन्हें भी कि ऐसा चैनल है जहाँ पे free का कंटेंट डल रहा है। उन्हें पता तो होना चाहिए कि एक ऐसा चैनल एग्जिस्ट करता है जहाँ पे डीएस का free का कंटेंट मिलता है और हम बड़ी बड़ी कंपनियों की तैयारी करवाते हैं। तो उनको बताओ ये वाली बात। और चैनल पे पहली बार आए हो तो शायद आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो यार चैनल सब्सक्राइब करके ही जाना, बिना सब्सक्राइब करे मत जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।